Hello friends, welcome to our channel. आप देख रहे हो सृष्टि क्रिएटिव आइडिया चैनल और आपके सामने है मेरा ब्यूटीफुल सा प्लांट लंटाना का। और इस पर ये वही प्लांट है जिस पर थ्री कलर के थ्री डिफरेंट कलर के फ्लावर्स आते हैं। ये देखिए, दिख रहा है ना, ये हल्का सा पिंक है, ये देखिए दिख रहा है, और ये येलो है बिल्कुल, ठीक है। इसमें येलो शेड एंड रेड है और ये भी ऐसा है येलो शेड एंड रेड, और ये वाला जो है ऑरेंज, ठीक है। तो लॉट्स ऑफ बंच इस प्लांट पर बने हुए हैं और आप बिलीव नहीं करोगे इस एरिया में ना बिल्कुल धूप नहीं आती है। शिफ्टिंग करने के बाद हस्बैंड ने इसको यहाँ प्लेस कर दिया था और इस एरिया में बिल्कुल भी धूप नहीं आती है और बहुत बुशी प्लांट है मेरा और हेल्दी प्लांट है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाली हूँ जो प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और कुछ तीन से चार ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो आपको इस टाइम पर अपने प्लांट में कर लोगे। तो ये जो पीली पत्ती होने का जो कारण होता है, देखिए पीली पत्ती होने का कारण या प्लांट की ग्रोथ ना होने के कारण बहुत सारे होते हैं, लेकिन आज मैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर ही आपसे डिस्कस करूंगी और वही आपको बताऊंगी, ठीक है। तो हमने अपने गार्डन की साफ़ सफाई कर दी है अच्छे से, ठीक है, और सेटिंग जो है वो अभी नहीं हुई है, वो मैं कर लूँगी। साफ़ सफाई करने के बाद मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी और काफ़ी वीकनेस आने के कारण मैं दो दिन तक थोड़ा सा बीमार पड़ी रही और आपको आवाज़ से लग रहा होगा कि मुझे बोलने में भी दिक्कत हो रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा वीकनेस आ गई है। मैं एक हफ्ते से घर की और टेरेस की साफ़ सफाई में लगी हुई हूँ, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी। तो चलिए कोई बात नहीं, काम तो करना ही है। तो पीली पत्ती जो होना या प्लांट की ग्रोथ ना होना, रुक सी जाना, बहुत सारे कारण होते हैं इसके। और उसमें से एक इम्पॉर्टेंट कारण जो है वो हम ह्यूमंस जैसे होते हैं, हम इंसान जैसे होते हैं, उसी से जुड़ा हुआ एक कारण जो प्लांट के लिए भी मैं आपको बताऊंगी। क्योंकि देखिए मैं बहुत बार बोल चुकी हूँ, जिस तरह से हम जिंदा हैं उसी तरह से हमारे प्लांट भी जिंदा हैं, बिल्कुल हमारी तरह ही हमारे प्लांट भी है। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमसे ही मिलती जुलती हैं। अगर प्लांट को ये चीज़ें ना मिले तो वो कैसे बताएगा। हम तो बीमार होकर बता देते हैं कि भाई हम बीमार हो गए हैं, तो आपको पता चल जाता है कि शरीर में कुछ ना कुछ कमी हो गई है, तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर हमें बता देता है कि हमें क्या दिक्कत है, ठीक है। लेकिन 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 प्लांट कैसे बताएंगे? प्लांट तो बस ऐसे ही बताएंगे ना कि या तो वो अपनी लीव्स गिरा देंगे, सूख जाएंगे, उनकी पत्तियां पीली पड़ने लगेंगी, वो बीमार हो जाएंगे, ऐसे ही तो बताएंगे, ठीक है। तो आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर मैं आपको बताऊंगी और उसका बिल्कुल घरेलू यूज़ बताऊंगी, तरीका बताऊंगी जिससे आप अपने प्लांट को बिल्कुल ठीक कर सकते हो। तो चलिए प्लांट पर ही इस ट्रीटमेंट को करके बताऊंगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये है वो मेरा प्लांट। सबसे पहले इसकी कंडीशन देख लीजिए, कंडीशन अच्छी है, ख़राब नहीं है। इस पर लॉट्स ऑफ बर्ड्स होती हैं और हमेशा ही इस पर फ्लावरिंग होती है। मैंने अपने गार्डन में बहुत बार आप सबको दिखाया है, हमेशा इसमें फ्लावरिंग होती है। और सिर्फ इसी एक प्लांट से मैंने बहुत सारी कटिंग रेडी करके और मैंने बहुत सारे प्लांट भी जो है इसके बना लिए हैं। ठीक है, तो ये देखिए, मैं चारों तरफ घूम के आपको बर्ड दिखाने की कोशिश कर रही हूँ और लगभग ये सिक्स फीट के करीब इसकी हाइट है मेरे इस प्लांट की। और आप सोचो कि इस प्लांट का नाम तो उन्होंने बताया नहीं, इस प्लांट का नाम है सिंगल चांदनी। और कितना बड़ा बूशी प्लांट है आप देख लो। ठीक है, और इसको वीडियो शूट करने के लिए मैंने इसको शेडी एरिया में रख लिया है। तो देखिए, पहले पॉट देख लीजिए, लीव्स आपको दिख रहा होगा, इसके आसपास भी लीव्स गिरी हुई हैं और इसके पॉट के अंदर भी लीव्स गिरी हुई हैं। और आप पॉट देख लीजिए, पॉट के अंदर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर बस रूट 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 और रूट रूट ही हैं, मतलब जड़ें बन गई हैं बहुत सारी। स्क्रीन बड़ी करके आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। तो सबसे पहला कारण तो यही है कि आपके पॉट में रूट रूट हो गई है, मतलब कि जड़ें ज़्यादा हो गई है और उसमें जगह ही नहीं है मिट्टी की कि प्लांट अपनी कुछ न्यूट्रिशन ले सके मिट्टी से। ठीक है, तो लीव्स गिरने का एक सबसे बड़ा कारण तो यही हो सकता है कि आपके जो पॉट में है मिट्टी कम हो गई है। तो सबसे पहले गुड़ाई कर दीजिए। देखिए, वीडियो आज इस टॉपिक पर नहीं बनाना था, इसलिए मैंने वाटरिंग कर दी थी, लेकिन मुझे इस टॉपिक पर वीडियो बनाना है तो मैं अब आपको दिखा रही हूँ। आप ये काम वाटरिंग करने से पहले करना, गुड़ाई कर देना और उसके बाद ऊपर की कुछ लेयर जो है वो निकाल देना। चाहो तो निकालना, चाहो तो अगर जगह है पॉट में तो मत निकालना। तो झड़ती हुई या गिरती हुई पीली पड़ती हुई लीव्स का कारण एक हो सकता है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। सबसे पहले एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे ही लूँगी मैं, उसी पे बातें करेंगे। हो सकता है इसमें न्यूट्रिशन की कमी हो। एक न्यूट्रिशन जो है हम इंसानों की तरह कैल्शियम, आप सबको पता ही हम इंसानों में कैल्शियम की कितनी ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर कैल्शियम ना हो तो हमारे बाल झड़ेंगे, हमारी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगी, हमें उठने बैठने चलने में कितनी प्रॉब्लम होती है। तो उसी तरह से प्लांट अपनी कमजोरी कैसे दिखाता है, अपनी लीव्स गिरा कर कि मैं बीमार हो गया हूँ। तो इसमें कैल्शियम की पूर्ति करने के लिए आप घर से कौन कौन सी चीज़ें इसमें डालोगे वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले ऊपर की गुड़ाई कर देना और मैं मिट्टी निकाल लेती हूँ, फिर अपने टॉपिक को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कितनी सारी मैंने इसके अंदर से मिट्टी निकाल दी है, बट ये मिट्टी कम रूट ज़्यादा है, ठीक है ना। तो चलिए अब इस पर अपना ट्रीटमेंट बताते हैं क्या करेंगे। कैल्शियम के लिए घरेलू सोर्स क्या होगा, सोर्स क्या होगा वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, अगर आपके पॉट में मेरी तरह ज़्यादा रूट बन गई हो तो आपको मिट्टी निकालने की ज़रूरत है, नहीं तो गुड़ाई कर देना बस, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर पहले तो मैं इसमें अपनी मिट्टी फिल कर देती हूँ, क्योंकि जो भी चीज़ हम डालेंगे वो ऊपर से डालेंगे।
मिट्टी फिल करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मिट्टी फिल कर दी है। इसके बाद देखिए सबसे अच्छा, बिल्कुल बहुत ही कम और मोस्टली हम सबके घर में ये होता ही है, चौक। देखिए चौक जो होती है ब्लैक बोर्ड वगैरह पे जिससे हम लिखते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, ये वो वाली चौक है, बहुत कम सस्ते रेट में मिल जाती है। आप इसको इस तरह से अपनी मिट्टी में प्ले प्लेस कर दीजिए गड्ढा बनाकर। और उसके बाद सेकंड चीज़ जो है यहाँ पर देखिए एग सेल। एग सेल जो है मैंने इनको वॉश करके, आप इनको धो के सुखा के इनका पाउडर भी बना सकते हो। रिच सोर्स है ये दोनों ही चीज़ें हमारे कैल्शियम का। तो पहले ही बता चुकी हूँ, जिस तरह से हम इंसानों को कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, उसी तरह से प्लांट को भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। न्यू ब्रांच बनाने के लिए, लीव्स को डेवलप करने के लिए और प्लांट की ग्रोथ के लिए और प्लांट पे फ्लावर्स आने के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है ये दो चीज़ें। कैल्शियम के सोर्स हैं, ये घर पे ही आसानी से आपको मिल जाएगा। बिल्कुल एक और फ्री की चीज़ मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो ये बताऊँ कि हमारा जो एग सेल है वो रेनी सीजन के टाइम पर जो स्लग स्नेल वगैरह हो जाते हैं उससे भी आपको बचाता है, छुटकारा दिलाता है। ये देखिए यहाँ पर हमारा है बनाना पिल, इसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर आप अपने प्लांट की मिट्टी में डालिए डाइल्यूट करके अच्छे से, या फिर आप इसका एंजाइम बना सकते हो, एंजाइम बनाकर भी आप इसे अपनी मिट्टी में डाइल्यूट करके डालिए। तो यहाँ पर मैं डेट दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, यहाँ पर डेट लिखी हुई है वो मिट गई है, टेन और फोर लिखा है, मतलब कि टेन तारीख थी और फोर मंथ था जब मैंने इसको बनाया था। तो ये है मेरा एंजाइम, ठीक है, इसको डाइल्यूट करके मैं डालना आपको बताऊंगी। और इसके बाद थर्ड हमारा हो गया, फोर्थ नंबर पे हमारा आता है चूना, जो आपके पास इजीली मिल जाएगा, पान वगैरह जो खाते हैं ना उनके पास आसानी से मिल जाता है। उस चूने की बहुत ज़रा सी, बहुत ज़रा सी मतलब एक चुटकी भर आप इसमें डाल देना और अच्छे से मिक्स करने के बाद ऊपर से अपनी मिट्टी फिल कर देना। मैं मिट्टी फिल कर देती हूँ। ये देखिए सारे मैंने चार सोर्स बताए हैं, बिल्कुल ऑर्गेनिक है, कोई भी केमिकल वाला इसमें नहीं है। और आप इसको इस तरह से अपनी मिट्टी में ऊपर से इसको एक लेयर बना देना मिट्टी की, और जो भी चीज़ हमने आपको बताई है वो आप इसमें डालोगे तो आपके प्लांट पर ग्रोथ बहुत अच्छी होगी, बहुत जल्दी बढ़ेगा ये। और उसके बाद आपको नई ब्रांच भी लाकर दिखाएगा, लीव्स भी इसकी नई नई आएंगी और फ्लावर भी बहुत सारे आएंगे। तो जो अभी हमने आपको एंजाइम दिखाया बनाना पिल का, उसको हम डाइल्यूट करके ले आते हैं, फिर आपको वाटरिंग करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो अपना एंजाइम है वो वाटर में मिक्स कर लिया है, डाइल्यूट कर लिया, और उसके बाद हम इस तरह से वाटरिंग कर देंगे। आपने अभी देखा कि मेरे प्लांट में बहुत अच्छे से वाटरिंग हो रखी है, फिर भी आपको दिखाने के लिए मैं इसमें वाटरिंग कर रही हूँ। जब भी इस तरह का खाद वगैरह आप डालो तो आपको वाटरिंग ज़रूर करनी है। तो होप करती हूँ आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, have a nice.